अब कुछ और डेफिनेशंस हैं, some important terms of elasticity हैं, उन्हें जरा समझ लीजिए आप, और उन्हें आप बहुत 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 ध्यान से समझिएगा। हाँ, अब लिखिएगा some important terms, some important terms in elasticity, elasticity. जैसे इसमें अलग-अलग टर्म है, उनके बिहेवियर के हिसाब से, मटेरियल के इलास्टिक बिहेवियर के हिसाब से उनके कुछ नाम रखे गए, ठीक है। सबसे पहले लिखिए elasticAfterEffect. पहला आता है elasticAfterEffect. ये नाम आपको ज्यादा दिक्कत नहीं करते, कभी-कभी जब आ जाते हैं एग्जाम में तो बहुत कंफ्यूजन क्रिएट करते हैं। देखिए कुछ बॉडीज ऐसे होती हैं, जरा समझिएगा, आपने फोर्स लगाया, बॉडी को डिफॉर्म किया, चूंकि वो इलास्टिक बॉडी थी, जैसे आपने फोर्स हटाया कुछ बॉडी फट से अपनी पोजीशन पे आ गई, सट से, और कुछ बॉडी धीरे धीरे ढी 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 करते अपनी पोजीशन पे आई। होता ही नहीं होता है। जैसे आपने कोई चीज़ खींची है कि स्प्रिंग बहुत ढीली ढाली स्प्रिंग थी, आपने खींचा उसको छोड़ दिया तो धीरे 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 करके अपनी पोजीशन पे आई, आ तो गई लेकिन मरगिल्ली ऐसी आई। तो इसी को कहते हैं elasticAfterEffect, कि after removing the deforming force वो बॉडी कैसा एक्शन करती है, वो फट से अपनी पोजीशन पे आ जाती है या धीरे धीरे करके आती है। ऐसा समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? तो इसी को कहते हैं elasticAfterEffect, ठीक है। तो लिखिएगा द, ये जो डिले हो रहा है ना टाइम का, अपनी पोजीशन में आने में जो डिले होता है, जैसे होता नहीं कि टीचिंग आफ्टर इफेक्ट होता है, नहीं वो जबरदस्ती का वर्ड मैं बना रहा हूं कि हमने पढ़ाया, आप सामने वाले से पूछा what is Newton's law, Newton given law, अब खबरा रहे हैं, तो इसको कहते हैं टीचिंग आफ्टर इफेक्ट। और एक होता फट से आंसर दे देता है। तो ये जो धीरे नियम बता रहे हैं वो धीरे धीरे हमारी बात को जोड़ जाड़ करके एक बड़ी मुश्किल से न्यूटन तैयार कर लिया उन्होंने, तो ये है टीचिंग आफ्टर इफेक्ट। तो उसी प्रकार से जो डिले होता है टाइम का अपनी बॉडी को पोजीशन मेंटेन करने में, उसको कहते हैं elasticAfterEffect, ठीक है। तो लिखिएगा the delay in regaining the original state, the delay in regaining the original state by a body, <clears throat> The delay in regaining the original state by a body on the removal of deforming force, on the removal of deforming force is called elasticAfterEffect. जैसे आप, अ, एमीटर है, गैल्वेनोमीटर है, आपने देखा होगा जैसे लाइट आई थर्ड से वो क्या लाइट गई थर्ड से जीरो में आ गया, ठीक है, तो इसने कम समय लिया, ठीक है। कहीं कहीं देखा होगा उसकी स्प्रिंग गड़बड़ हो गई, धीरे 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 पहुंचा तो वो 10 एम्पियर तक, लेकिन स्प्रिंग ने बहुत टाइम लिया, ठीक है। तो ये इसको कहते हैं elasticAfterEffect. अब लिखिए elasticFatique, फटिक, वो फटी ना लिख दीजिएगा, F A T I G U E, पता नहीं इलास-, इलास्टिक की फटी है क्या होता है, कोई कपड़ा उपड़ा क्या फट गया क्या, elasticFatique. अब बार बार आप उस इलास्टिक बॉडी का यूज कर रहे हैं, ठीक है, तो धीरे धीरे यूज करते करते क्या होता है कि वो एक फटिक वर्ड हम अपने सेहत के लिए भी यूज करते हैं, टायर्डनेस आ जाती है, पढ़ तो रहे हैं लेकिन हाँ क्या पढ़ा रहे थे आप, भूल गए, ठीक है। जैसे अभी मैं थ्री डी पढ़ा, अभी मैं बच्चों को थ्री डी पढ़ा रहा था, तो मैं थ्री डी के लिए बता रहा था कि थ्री डी का मतलब होता है थ्री डायमेंशनली सोचना ही पड़ेगा आपको। ये नहीं होता कि आपने फार्मूला आ गया तो आप कर लोगे, ना ना ना, ना, संभव नहीं है आपको। Three dimensionally you have to think. तो वो होता ना स्टडी इस, ए? अब थ्री डी इंटर में आएगा आपके, अभी नहीं है, इलेवेंथ में नहीं है, मैं ट्वेल्थ की बात कर रहा हूँ। इस बार यहाँ इलेवेंथ के बच्चे ज़्यादा पढ़ भी नहीं रहे हैं, वो तो कहते हैं फ्री में पास हो जाएंगे ना, होम एग्जाम होगा, वो तो ऐसे काम चल रहा है। तो लिखिएगा elasticFatique is defined as, elasticFatique is defined as loss in the strength of, loss in the strength of a material, lost in the strength of material caused due to, caused due to repeated alternating strain, Repeated alternating strains to which the material is subjected, to which the material is subjected. जैसे एक हार्ड वायर है, ठीक है, वो इलास्टिक वायर है, आप उसको कैसे तोड़ते हैं, देखिए इधर, आप उसको ऐसे मोड़ते हैं, ऐसे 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 बार बार करते हैं। होता क्या, जब ऐसे आप मोड़ते हैं तो उसके मॉलिक्यूल अपने फॉर्म से डिफॉर्म हो जाते हैं। मैं इलास्टिक बॉडी के बारे में बात नहीं कर रहा हूं, अगर आप सीधे कर दीजिए तो फिर मॉलिक्यूल अपनी पोजीशन पे आ गए <coughs> और वो वायर वैसे ही हो गया जैसे पहले था। लेकिन आप लगातार ऐसे ऐसे करते रहिए तो क्या होगा, थोड़ी देर बाद वो डिफॉर्म हो जाएगा। हाँ हाँ, ज़्यादातर पेन को लोग डिफॉर्म कर देते हैं। जैसे मैं डिफॉर्म ऐसे नहीं करता हूँ, मैं डिफॉर्म पेन का कैप चबा खा चबा लेता हूँ, ऐसे मुंह में डाल के बस सोचता रहता हूँ, वो कभी कभी मुंह में ही सब पूरा गल जाता है, मुंह में आदत है वो, जब मैं सोचता हूँ तो पेन मुंह में ही रहता है। खैर इसको कहते हैं, नहीं इसको पेन चबाने को नहीं, मतलब ये कहते हैं elasticFatique. समझ में आया? अब लिखिए, एक होता है इलास्टिक हिस्टेसिस, नए नए वर्ड सुन रहे होंगे आप, elastic hysteresis, H Y S T, H Y S T, hysteresis, T E R E, इस hysteresis, H Y S T E R E S I S, H Y S T E R E S I S, elastic hysteresis. अभी ये आपको बड़े क्लास में इंटर में फिर आएगा, हिस्टेसिस एक वर्ड आएगा, ठीक है। देखिए होता क्या है, जरा समझिएगा। हुक्स लॉ कहता है कि स्ट्रेस स्ट्रेन के प्रोपोर्शनेट होता है अंडर इलास्टिक लिमिट। ये स्ट्रेस है, ये स्ट्रेस है और ये स्ट्रेन है। हम ये नहीं कह रहे हैं कि एक स्ट्रेट लाइन ही हमको मिलेगी, हमने क्या किया, स्ट्रेस बढ़ाना शुरू किया और स्ट्रेन बढ़ना शुरू हो गया, या स्ट्रेन बढ़ा, दोनों बातें हैं। आप लेंथ बढ़ाओगे तो रिस्टोरिंग फोर्स ज़्यादा लगेगा और डिफॉर्मिंग फोर्स बढ़ाओगे तो लेंथ ज़्यादा बढ़ेगी। तो हमने देखा हमको ग्राफ कुछ ऐसा मिला, ठीक है। हम यहां से वैल्यू बढ़ाते गए और हम ओ से लेकर के ए तक पहुंचाए। जरा समझ, समझने की कोशिश करिएगा। जब फोर्स इतना था, देखो इधर, तब स्ट्रेन इतनी थी। जब फोर्स, एक्चुअली स्ट्रेस का मतलब फोर्स अपॉन एरिया होता है, strain change in length upon initial length होता है। तो आप जान रहे हो कि जिस बॉडी पे फोर्स लगा रहे हो उसकी एरिया फिक्स है, उसकी लेंथ फिक्स है। तो एक्चुअली में आप ग्राफ किसके किसके बीच खींच रहे हो, फोर्स और, और डेल्टा एल के बीच खींच रहे हो। एफ कौन सा, आप चाहे उसको अप्लाइड कह दो तो चाहे उसको डिफ-, अ, रिस्टोरिंग कह दो, क्योंकि जितना अप्लाइड कर, करते हो उतना ही रिस्टोरिंग लगता है, इसीलिए अप्लाइड करना पड़ता है। जरा देखिए ध्यान से, अब हमने जब फोर्स इतना लगाया तो स्ट्रेन इतना हुआ, फोर्स इतना लगाया तो स्ट्रेन इतना हुआ, ठीक। अब मैं क्या कर रहा हूं, फोर्स को कम करता जा रहा हूं। तो नियमतः जिस फोर्स पे जितना स्ट्रेन था वापस आते वक्त उतना ही होना चाहिए, लेकिन हम क्या देखते हैं, वापस आते वक्त हमको उतना फोर्स नहीं लगाना पड़ता, वापस हमारा कर्व दूसरे रास्ते से आता है, ऐसे आता है। ऐसा प्रैक्टिकली देखा गया है, इसी को हिस्टेरिसिस कहते हैं। यानी जितना जाते वक्त हमको स्ट्रेन लगाना पड़ा उतना आते वक्त स्ट्रेन नहीं लगाना पड़ा, यानी कम फोर्स में ही कम लेंथ, ज्यादा लेंथ जो है रिकवर हो गई। तो इसको कहते हैं इलास्टिक हिस्टेरिसिस। यानी रिवर्सिंग ऑर्डर में हमारा स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व उसी रास्ते से रिट्रेस नहीं होता। तो आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो कि the stress strain curve, the stress strain curve is not, is not retraced, retraced on reversing the strain, on reversing the strain. अब चाहे उसको स्ट्रेन कह दो या उसे स्ट्रेस कह दो, बात वही है। आप लेंथ देखिए ध्यान से, पहले आपने 10 सेंटीमीटर लेंथ बढ़ाई थी तो आपको 10 न्यूटन का फोर्स लगाना पड़ा था। अभी क्या हो रहा है कि 10 सेंटीमीटर लेंथ घटाई तो आपको 5 न्यूटन का ही फोर्स लगाना पड़ा, उतना फोर्स आपको नहीं लगाना पड़ा। तो ये हिस्टेरिसिस कहलाता है। तो retrace on reversing the strain is known as elastic hysteresis, elastic hysteresis. तो ये आपका elasticity का ये जो पूरा जो फैमिली ड्रामा था लगभग लगभग हमने पूरा बता दिया। न्यूमेरिकल डिस्कस करना चाहें अगर आपने लगाया हो। अच्छा, एक आध चीज़ें और लिख लीजिएगा, हेडिंग डालिए classification of materials on the basis of stress strain curve. Classification of material on the basis of stress strain curve. आपको याद होगा हमने इसके पहले स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व कराया था, जिसमें हमने बहुत सारी पोजीशंस क्लियर की थी, ठीक है। उसे आप दोबारा एक बार ध्यान से पढ़ लें।
Classification of material on the basis of stress strain curve, stress strain curve. Curve को खोला आपने तो पहला लिखिए ductile material, D U C T I L E, D U C T I L E material. देखो जिस मटेरियल को, इसको हिंदी में अगर मैं वर्ड बोलूं तो उसको बहुत टफ वर्ड लगेगा, तन्यता। नहीं समझ में आया? देखिए दिमाग तन गया हमारा। <laughs> एक्चुअली में, अ, अ, Physics की जो हिंदी होती है ना, वो, अ, इलाहाबाद के प्रोफेसर साहब हैं, मैं नाम नहीं जानता हूँ, उन्होंने हिंदी में पीएचडी किया और हिंदी में प्योर Physics पढ़ाते हो, all the words in Hindi, मैं नाम नहीं जानता हूँ, मैंने सुना है उनके बारे में। देखिए जैसे आप देखते हैं कुछ मटेरियल को आप जितना चाहें उतना लंबा खींच सकते हैं। जैसे सोना होता है, आ-, अगर सोने में क्या होता है, आप उसको बहुत ज़्यादा, अगर और कोई मेटल लीजिए बहुत ज़्यादा पतला कर दो और खींच दो तो टूट जाएगा वो ना। या आप कोई पतली आप चादर बनाओ उसको और पतला करो तो फट जाएगा वो। जैसे आपने देखा होगा जब, अ, मम्मी जो है गुजिया बनाती है होली में, बनाई जाती है ना गुजिया, तो आप वो गुजिया, गुजिया में क्या होता है, बहुत पतला करना पड़ता है उसको, तो उसमें थोड़ा सा ऑयल बना, ऑयल या घी में मिला लिया जाता है, इसको मोवन कहते हैं, घी मिला लिया जाता है। तो घी से क्या होता है, वो, वो ज़्यादा लंबाई तक उसको खींच देती हैं, वो जो आटा होता है फटता नहीं, रोटी फटती नहीं वो, तो वो डक्टाइल मटेरियल हो जाता है। तो यानी कि जिस, जिसमें बहुत लंबी रेंज तक उसकी elasticity की प्रॉपर्टी मौजूद रहे, ठीक है। तो लिख लीजिएगा, the material which have large plastic range of extension, plastic range of extension. Plastic range का मतलब देखिए, अच्छा सुनिएगा, थोड़ा अजीब हमने वर्ड, अ, दूसरा यूज किया, इलास्टिक प्रॉपर्टी मौजूद रहे, उल्टा उसको कर दीजिएगा, मतलब वो टूटे ना, फटे ना वो बीच से। Large plastic range of extension are called ductile material. यानी कि एक, जरा समझिएगा, हाँ, plastic range of material, sorry, plastic range of extension are called ductile material. जरा समझिएगा, हमने जब कर्व खींचा था तो कर्व में क्या हो रहा था कि एक बार ऐसे एक सीधे गया था कर्व, स्ट्रेस बढ़ाते जा रहे थे, स्ट्रेस बढ़ाते जा रहे थे, स्ट्रेस और स्ट्रेन बढ़ता जा रहा था। तो हम क्या कर रहे थे कि हम एक न्यूटन का फोर्स लगाते थे, एक मीटर बढ़ता था, दो न्यूटन में दो मीटर बढ़ता था। फिर हमने देखा अगला एक मीटर बढ़ा और फोर्स हमको आधे न्यूटन लगाना पड़ा, कम फोर्स लगाना पड़ा। इसके बाद तार पतला होता चला गया ऐसे, तो कुछ और तार जा करके बाद में वो ब्रेकिंग स्ट्रेस आई और तार टूट गया। तो कुछ वायर होंगे हल्का सा आपने बढ़ाया कि टूट गया वो, और कुछ हो गया कि वो बढ़ता चला जाएगा, यानी elasticity की प्रॉपर्टी खत्म हो गई उसकी, लेकिन वो टूट नहीं रहा है, तो उसको कहते हैं डक्टाइल नेचर। अगर आपने कभी देखा हो तो वहां क्या पोजीशन हमको नहीं मालूम, एक मेला वगैरह में या बाहर कभी कुछ लोग एक चीज़ बेचने आते हैं साइकिल पर, एक बड़ा सा ऐसा लकड़ी का लगाते हैं और ऊपर कोई मीठा चीज़ लगा लेते हैं, वो उसको खींचते जाते हैं इसका तार और उससे बनाते हैं अलग अलग चीज़ शेप, मीठी मीठी, उसको खाया जाता है। खैर जैसे अब छोड़िए, अच्छा तो ये हो गया। अब लिखिए brittle material, double T L E, हाँ ब्रिटल मटेरियल, स्मॉल होते हैं, टूट जाते हैं जल्दी से, ठीक है। जैसे सेरेमिक है, ग्लास है, इसमें क्या होता है, जरा सा आपने तो दिया टूट जाएगा, ठीक है। अभी आप देखते हैं कि मोबाइल की स्क्रीन टूट जाती है। अभी जो नई खोज जारी है जिस पर कि साइंटिस्ट को काफ़ी कुछ सफलता मिल गई है कि अगर किसी मोबाइल की स्क्रीन टूट जाती है और उसको रखें तो अपने आप वो जुड़ जाएगा। स्क्रीन मतलब प्लास्टिक उसकी, मैं मैं हार्डवेयर की बात नहीं कर रहा हूँ, जो उसकी प्लास्टिक स्क्रीन है वो धीरे धीरे जुड़ जाएगी, ऐसा सुना है हमने, हम तो वहाँ है नहीं साइंटिस्ट जो वहाँ पर हैं। तो लिखिए the material which have very small range of plastic extension are called brittle material. मतलब अगर आप जरा सा भी उसको बढ़ाते हैं टूट जाता है वो। जैसे कांच है उसको आप जरा सा भी तोड़ते हो, यानी उसको बढ़ाओ, अब ऐसे बढ़ा नहीं सकते हो या खींचते हो ऐसे तो टूट जाएगा कर से। Small plastic extension are called brittle material, यानी जैसे ही आप उसको बियॉन्ड इलास्टिक लिमिट ले गए कि वो टूट जाएगा। एक होता है elastomers, elastomers यानी elasticity पढ़ते पढ़ते मर गया आदमी बेचारा।
नहीं, शब्द से लग रहा है कि इलास्टोमर मतलब होता है, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो कि पूरे साल नहीं पढ़ते और जब एग्जाम होता लेंगे साइंस साइड, क्योंकि लड़का बनेगा इंजीनियर, क्योंकि बहुत सारे पुल बन गए होंगे तब तोड़ेगा वो। भाई जब जब हम पढ़ के तैयार हो गए, बहुत सारे पुल बन चुके होंगे, पुराने हो गए, तोड़ेगा कौन, उनके लिए इंजीनियर चाहिए। तो वो फिर वो साइंस नहीं लिखते हैं, उन्हें ओम्स लॉ क्या होता है कि ओम बड़ा हिंदूवादी शब्द है, उसमें ओम का पूजा होती है, तो सब लिखते हैं वो। हम लोग चेक भी करते हैं, क्या करें, पढ़ना पड़ता है। इलास्टोमर लिखिए, the material which can be elastically stretched to a long value of strain is called elastomer. जैसे रबर वगैरह है, उनको कितनी लंबाई तक आप खींच सकते हो और छोड़ोगे तो अपने पोजीशन में लौट के आ जाएंगे, ठीक है। तो ये इलास्टोमर होते हैं। तो लिखिए the material which can be elastically stretched, elastically stretched to large values of strain, to large values of strain are called elastomers. जैसे रबर है, आप इसको कितनी भी लेंथ तक खींच सकते हैं और जैसे उसको आप छोड़ देते हैं, आप देखा होगा बहुत सारे जो व्यापारी होते हैं या जो साइकिल में कोई सामान लेके जाते हैं या बाइक पे लेके जाते हैं, तो बोरा ला देंगे, उसको बांधना पड़ता है उनको, तो मोटी सी रबड़ लेते हैं, खूब कस के खींच उसको बांध देते हैं। जब खींच के बांधते हैं और चूंकि वो इलास्टोमर होता है, यानी वो जैसे फोर्स रिलीज करते हैं वो अपनी ओरिजिनल पोजीशन में लाने आने की कोशिश करती है। अब ओरिजिनल में आ नहीं सकती क्योंकि वो बंधी हुई है, तो वो बहुत टाइट से जाकर के उसको चिपक जाती है, गुस्साती रहती है ना, अरे मुझे छोड़ो मुझे छोड़ो मैं, तो इसलिए वो पकड़ लेती है उस बोरे को गुस्सा में, और उसी का फ़ायदा उठाते हैं, आराम से बंधी रहती है। तो वो elastomers होते हैं। लिख लिया, large values of strain are called elastomers. Example लिख दीजिएगा, रबर। अब ये हम नहीं कह रहे हैं कि इतनी रेंज है कि जितना चाहो उतना फोर्स बढ़ाते जाओ वो टूटेगी नहीं, टूटेगी क्योंकि हर चीज़ की एक लिमिट है, वहाँ इसके बाद वो टूट जाएगी। हाँ, बस ये इनकी लिमिट उसकी ज़्यादा होती है। तो ये आपका चैप्टर फिनिश्ड हो गया।